आज मैं एक और नई रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसे मैंने सूजी से बनाया है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में या फिर ब्रेकफास्ट में या फिर शाम के नाश्ते में कभी भी दे सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होता है। आपको पता ही होगा कि सूजी हमारे हेल्थ के लिए कितना अच्छा है और बच्चे बहुत ही पसंद से इसे खाते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को घर पे ट्राई करके ज़रूर देखिए। बिल्कुल आसान तरीके से मैंने बताया है। आपके घर के इंग्रेडिएंट से आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और एक बार अगर आप बनाते हैं तो बच्चे ज़रूर बोलेंगे कि आप फिर से इसे ज़रूर बनाइए। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें घर पे। Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं पल्लवी और आज एक मज़ेदार रेसिपी के साथ आपका स्वागत करती हूं। तो आइए चलते हैं, रेसिपी स्टार्ट करते हैं और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपसे कोई इंग्रेडिएंट या स्टेप मिस ना हो। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ छः से सात उबले हुए आलू लिए हैं, जिसमें से छः छोटे हैं और एक बड़े साइज़ के हैं। इसे अच्छे से पहले मैश कर लेंगे। इसके बाद मैं एक प्याज मैंने बारीक कट कर लिया है, तीन हरी मिर्च मैंने बारीक कट कर लिया है, एक इंच अदरक को ग्रेट कर लें इस तरह से और थोड़ी सी धनिया की पत्ती ले लें, इसे भी बारीक कट कर लें। इसके बाद मैंने कढ़ाई प्रीहीट की है, इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल को पूरी कढ़ाई में अच्छे से स्प्रेड कर लें। तेल जब गर्म हो जाए इसके बाद इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। साथ में मैंने अदरक भी ऐड कर दिया है। थोड़ी देर इसे सौटे करेंगे दो मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा हमें इसे कुक नहीं करना है, गोल्डन नहीं करना है इसे, बस थोड़ा सा कि हल्का सा कच्चापन इसका ख़त्म हो जाए। हरी मिर्च बहुत ज़्यादा तीखी नहीं थी, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग ही हरी मिर्च डालें। इसके बाद मैं इसमें प्याज ऐड कर दे रही हूँ। प्याज को भी हमें गोल्डन ब्राउन तक होने तक नहीं फ्राई करना है, बस ट्रांसलूसेंट जब प्याज हो जाए वहीं तक हमें फ्राई करना है। फ्लेम आप मीडियम टू हाई पे रख सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अब प्याज ट्रांसलूसेंट हो चुका है, इसके बाद इसमें नमक ऐड करेंगे। अगर पहले आप प्याज में नमक ऐड कर देंगे तो प्याज में से पानी छोड़ सकता है, इसलिए नमक हमेशा बाद में ऐड करें। दो मिनट सौटे कर लें इस तरह से। इसके बाद मैं आधी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया मैंने और एक चम्मच मैंने मैगी मसाला ऐड किया है। आप जो भी मसाला रखते हैं घर पे वो ऐड कर सकते हैं, चाहे गरम मसाला हो या फिर सब्ज़ी मसाला, चिकन मसाला, कुछ भी ऐड कर सकते हैं। और इस तरह से सौटे कर लें एक बार। बहुत ज़्यादा भुनना नहीं है मसाले को। दो मिनट सौटे करने के बाद जो उबले हुए आलू हमने मैश करके रखे थे वो इसमें डाल देंगे। और बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें ताकि मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिल जाए। तो मसाले के साथ आलू को भी एक बार इस तरह से भून लें। अच्छे से मिक्स करने के बाद मसालों को फ्लेम बंद कर देंगे। उसके बाद इसमें धनिया की पत्ती ऐड करेंगे ताकि जो धनिया की पत्ती का कलर है वो बिल्कुल भी चेंज ना हो।
और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप और भी कोई फ्लेवर ऐड करना चाहते हैं या और भी चीज़ें या और सब्ज़ियाँ ऐड करना चाहते हैं तो बेशक कर सकते हैं। तो अब मसाले को थोड़ी देर हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद मैंने इसे एक पॉट में निकाल लिया है। अब इसे मैं एक छोटा सा शेप दे रही हूँ, नींबू के साइज़ का। छोटी छोटी गोलियों में आप इसे कन्वर्ट कर लें। तो इस तरह से गोली बना के रख लें पहले। इसके बाद मैंने एक छोटी कटोरी से करीब एक कप मैंने सूजी लिया है और जिस कप से मैंने सूजी मेज़र किया है उसी कप से मैं पानी मेज़र कर रही हूँ। तो अगर एक कप हमने सूजी लिया है तो दो कप हम पानी ऐड करेंगे। ये बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है, इससे कम या ज़्यादा बिल्कुल ना करें। साथ में मैंने एक चम्मच चिली फ्लेक्स लिया है, एक चम्मच मैंने सफ़ेद तिल और थोड़ी सी मैंने धनिया की पत्ती ली है, इसे भी बारीक कट कर लिया है। इसके बाद मैंने सेम कढ़ाई लिया है, इसमें मैंने दो कप पानी ऐड करेंगे। पानी को थोड़ा गर्म होने दे पहले। इसके बाद इसमें एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। ध्यान रहे कि हमने स्टफिंग में भी नमक ऐड किया है तो उसके अकॉर्डिंग ही नमक ऐड करें। इसके बाद मैंने एक चम्मच इसमें घी ऐड की है। घी की जगह आप तेल या फिर बटर किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर दे रही हूँ। इसके बाद इसमें सेसमे सीड्स ऐड करेंगे। आप और भी कोई सीड्स ऐड करना चाहते हैं जो छोटे दाने के हों वो ऐड कर सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। तो इस तरह से सूजी ऐड करेंगे। सूजी एक साथ सारा नहीं डालें, धीरे धीरे करके जिस तरह से मैं डाल रही हूँ इस तरह से डालें और इस तरह से मिक्स करते रहें। इससे जो है वो लम्ब्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे। ध्यान रहे पानी बिल्कुल गर्म हो जाना चाहिए, बिल्कुल बॉयल नहीं भी हो तो गर्म बस रहना चाहिए एटलीस्ट। और बहुत ही ईज़िली आपका ये डो बन जाएगा। तो बस इसे हमें तब तक मिक्स करना है। आप फ्लेम को मीडियम टू लो पे ही रखें और इसे इस तरह से चलाते रहें। इसे तब तक मिक्स करते रहें रेगुलर जब तक ये अच्छे से डो के फॉर्म में ना आ जाए। बहुत ही आसानी से बन जाता है, बहुत ही सिंपल और आसान सी रेसिपी है। बस झटपट से बन जाता है, चाहे बैचलर्स हो या बिगनर्स वो भी इसे आसानी से बना सकते हैं। और बिल्कुल बेसिक इंग्रेडिएंट से बनता है जो आपके किचन में बिल्कुल अवेलेबल होगा। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये डो के फॉर्म में आ रहा है। तो इसे इस तरह से मिक्स करते हुए आप बनाएं। और जब इस तरह से डो के फॉर्म में आ जाए, बिल्कुल अच्छा सा टाइट सा दिख रहा है आपको, तो इसके बाद आप फ्लेम बंद कर दें। फ्लेम बंद करने के बाद इसके बाद भी इसे दो मिनट के लिए आप मिक्स करते रहें इस तरह से। इसे फ्लेम बंद करने के बाद छोड़े नहीं, नहीं तो एक तरफ से बहुत ज़्यादा वो कुक हो जाएगा और एक तरफ से कच्चा रह जाएगा। तो इस तरफ से मिक्स करते रहें और इसे अच्छे से डो के फॉर्म में ले आएँ। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब मैं इसे दूसरे पॉट में निकाल लेती हूँ। तो इसे मैंने अच्छे से एक पॉट में निकाल लिया है। अब इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे।
इसके बाद अपने हाथों में आप थोड़ा सा ऑयल लगा लें। ऑयल से इसके बाद इसे इस तरह से हल्का सा मैश कर लेंगे। तो एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई करें। और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ ज़रूर शेयर करें ये रेसिपी, ताकि वो भी अपने बच्चों को ये मज़ेदार इवनिंग snacks या फिर ब्रेकफास्ट में या लंच में दे सकें। वैसे तो ये बिल्कुल अच्छे से डो के फॉर्म में आ चुका है और थोड़ा सा मिक्स और कर लेंगे। आपने देखा कि बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगी है इसमें। बस एक कप सूजी से कितना सारा नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। जब थोड़ा सा ये नॉर्मल हो जाए टेम्परेचर इसका, इसके बाद इसमें धनिया की पत्ती ऐड कर देंगे और धनिया की पत्ती को भी अच्छे से पूरे डो में मिक्स कर लें। इसके बाद हाथों को वॉश कर लें अच्छे से और फिर से ऑयल से ग्रीस कर लें इस तरह से। और एक छोटा सा पोर्शन लेंगे इस तरह से। जितना बड़ा आपने आलू के जो बॉल्स बनाए छोटे छोटे, उससे थोड़ा सा बड़ा हमें लेना है ताकि स्टफिंग में प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरह से अच्छे से मैश कर लें हाथों में। ये देखिए कितना सा चिकना सा हो चुका है। और इसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे इस तरह से ताकि हमें स्टफिंग में प्रॉब्लम ना हो। और इसके अंदर आलू का जो बॉल हमने बनाया है वो इसमें डाल देंगे और इस तरह से बस इसे कवर कर लें। आप किसी भी शेप में इसे बना सकते हैं, जिस भी शेप में आपको पसंद है। चाहे तो बॉल की शेप में बनाएं या फिर ओवल शेप में या फिर सिलेंड्रिकल शेप में। तो इस तरह से इसे चारों तरफ से कवर कर दें और इस तरह से मिक्स कर लें ताकि चारों तरफ से चिकना हो जाए। रोल कर दें इस तरह से। इसके बाद आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। इस तरह से ओवल बना दें। तो मैंने यहाँ सिलेंड्रिकल शेप में बना के रख लिया है। इसके बाद एक कढ़ाई प्री हीट करेंगे। तेल जब गर्म हो जाए इसके बाद आप इसमें सारे रोल्स को रख लेंगे। एक साथ सारा नहीं डालें क्योंकि आपस में ये चिपक सकते हैं। और फ्लेम को हाई पे ही आप फ्राई करें। बहुत ही हेल्दी है ये बच्चों के लिए या फिर बड़ों के लिए भी। अगर आप फ्राई नहीं करना चाहते हैं, ऑयल अवॉइड करना चाहते हैं, तो आप चाहें तो इसे एयर फ्रायर में भी बना सकते हैं या फिर तवे पे कम तेल में या फिर घी में या फिर बटर में इसे हल्का सा टॉस कर सकते हैं। और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। आप चाहें तो इस तरह से बना के फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब बच्चे शाम में भूख के लिए मांगे आप इसे फ्राई करके दे सकते हैं। ज़्यादा दिन नहीं, एक से दो दिन तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं क्योंकि मसाले को हमने भून के बनाया है। तो बस ये मज़ेदार सूजी रोल बन के रेडी है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार है। इसे चटनी, केचप किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। जब कभी गेस्ट भी आ जाएं अचानक से, आप उन्हें भी इसे सर्व करके दे सकते हैं। बहुत ही पसंद से खाएंगे वो भी। घर में हमेशा ब्रेड अवेलेबल नहीं होता है तो उसकी जगह आप ये भी बना के दे सकते हैं। मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए बाहर से क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। तो बिल्कुल ब्रेड रोल की तरह ये लगता है खाने में भी। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.